Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस लेक्चर में हम 24 April 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। आप इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में P S L V C fifty five mission को सफलतापूर्वक किसने लॉन्च किया है? तो इस मिशन को लॉन्च किया है इसरो ने। यहां पर बात आई है पीएसएलवी की, तो इसका फुल फॉर्म कई बार एग्जाम में भी पूछा गया है, तो नोट कर लीजिएगा, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। दोस्तों ये जो मिशन अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है इसको दो नाम से जाना जाता है, P S L V C fifty five या टी लियोस टू मिशन। तो इसको आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया है। इस मिशन में सिंगापुर के दो सैटेलाइट लॉन्च किए गए हैं। पहले सैटेलाइट का नाम है टी लियोस टू और दूसरे का नाम है ल्यूम लाइट फोर। दोस्तों ये जो पीएसएलवी की अभी हाल ही में लॉन्चिंग हुई है, यह इसकी संतावनवीं लॉन्चिंग थी, यानी संतावनवीं उड़ान थी। टी लियोस टू एक राडार सैटेलाइट है जिसका उपयोग सिंगापुर अपने डिफेंस में करेगा, और जो ल्यूम लाइट फोर सैटेलाइट है यह एक एडवांस सैटेलाइट है। यहां पर बात आई है इसरो की, तो इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी और यह भारत की राष्ट्रीय अंतरिक्ष एजेंसी है। इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है। इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ। संस्थापक कौन थे इसके? विक्रम साराभाई। साइंस और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कुछ current affairs डिस्कस करते हैं। केन्या के द्वारा अपना पहला operational earth observation satellite Taifa first launch किया गया है। चीन ने अभी हाल ही में फेनग्योन थ्री सैटेलाइट लॉन्च किया है। यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ने बृहस्पति और उसके उपग्रहों गैनीमेड, कैलिस्टो और यूरोपा की जानकारी प्राप्त करने के लिए Jupiter icy moons explorer mission launch किया है, जिसे शॉर्ट में जूस मिशन के नाम से भी जाना जाता है। इसरो के द्वारा अभी हाल ही में रीयूजेबल वाहन mission R L V L E X को लॉन्च किया है। स्पेस एक्स ने 40 वन वेव इंटरनेट उपग्रहों को अभी हाल ही में लॉन्च किया है। इसके अलावा रिलायंस लाइफ साइंसेस को अभी हाल ही में आईआईटी कानपुर से जीन थेरेपी टेक्नोलॉजी लाइसेंस प्राप्त हुआ है। आप देख रहे हैं 24 April 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के लेक्चर को, तो लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। लेक्चर पसंद आता है तो आप इसे लाइक करें और शेयर भी करें सभी दोस्तों को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sachin at 50 celebrating a maestro नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? तो इसका विमोचन किया है बोरिया मजूमदार ने। बोरिया मजूमदार एक खेल पत्रकार हैं और उन्होंने सचिन तेंदुलकर के जीवन पर Sachin at 50 celebrating a maestro नामक पुस्तक को अभी हाल ही में लॉन्च किया है। 2022 की पुस्तकें एक बार रिवाइज करते हैं क्योंकि इस साल जो भी एग्जाम होंगे उसमें ये पुस्तकें जरूर पूछी जाएंगी। तो 2022 की पुस्तकों में Dilip Kumar in the shadow of the legend पुस्तक लिखी है फैजल फारूकी ने। The McMahon line a century of discord लिखी है जनरल जोगिंदर जसवंत सिंह ने। स्वाधीनता संग्राम ना सुरवीरो पुस्तक लिखी है मीनाक्षी लेखी ने। लाल सलाम एक उपन्यास पुस्तक लिखी है स्मृति ईरानी ने। Cooking to save your life Abhijit Banerjee की पुस्तक है। दिल्ली ए सौली लो की पुस्तक लिखी है एम मुकुंदन ने। सनराइज ओवर अयोध्या लिखी है सलमान खुर्शीद ने। रजनी के मंत्र पुस्तक लिखी है पीसी बाला सुब्रमण्यम ने। The hero of tiger hill पुस्तक लिखी है सूबेदार मेजर योगेंद्र सिंह यादव ने। Ratan Tata the authorised biography लिखी है डॉक्टर थॉमस मैथ्यू ने। गांधी के हत्यारे the making of Nathuram Godse पुस्तक लिखी है धीरेन्द्र झा ने। ममता बियॉन्ड 2021 पुस्तक लिखी है जयंत घोषाल ने। डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स फॉर गवर्नेंस पुस्तक लिखी है डॉक्टर सूर्य प्रकाश ने। गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा पुस्तक लिखी है नवदीप सिंह गिल ने। द क्लास ऑफ 2006 पुस्तक लिखी है आकाश कंसल ने। फियरलेस गवर्नेंस पुस्तक लिखी है किरण बेदी ने। और ये पुस्तक आप नोट करिएगा क्योंकि एग्जाम में ये पुस्तक पूछी जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुरुन के ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत का तीसरा स्थान है। दोस्तों यूनिकॉर्न स्टार्टअप क्या होता है, कई बार आपने ये शब्द सुना भी होगा। तो जब किसी कंपनी की कुल कीमत एक बिलियन या उससे अधिक हो जाती है तब उस कंपनी को यूनिकॉर्न कहा जाता है। तो इस लिस्ट में भारत जो है अमेरिका और चाइना के बाद तीसरा स्थान रखता है, यानी भारत में जो यूनिकॉर्न की संख्या है वो तीसरे नंबर पर है। सबसे अधिक यूनिकॉर्न है अमेरिका में छह सौ छियासठ, दूसरे नंबर पर है चाइना में 316 और भारत में अड़सठ यूनिकॉर्न कंपनियां हैं। चौथे नंबर पर है यूनाइटेड किंगडम जहां पर उनचास कंपनियां हैं यूनिकॉर्न, और फिर है पांचवें नंबर पर जर्मनी जहां पर 36 यूनिकॉर्न कंपनियां हैं। सबसे अधिक यूनिकॉर्न वाले शहर जो हैं उनमें पहला है सैन फ्रांसिस्को अमेरिका का और दूसरा नाम है न्यूयॉर्क का जो कि अमेरिका का है। तो सैन फ्रांसिस्को में है एक सौ इक्यासी यूनिकॉर्न कंपनियां और न्यूयॉर्क में है 126 यूनिकॉर्न कंपनियां।
कुछ महत्वपूर्ण इंडेक्स और डिस्कस करते हैं जो कि 2023 में जारी किए गए हैं, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 को अभी संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क के द्वारा जारी किया गया है और इसमें भारत का जो स्थान है वो है 126वां। टॉप देशों की बात करें तो फिनलैंड पहले, डेनमार्क दूसरे और आइसलैंड तीसरे स्थान पर रहा है और सबसे निचला स्थान रहा है अफगानिस्तान का। एक और इंडेक्स जारी किया गया था ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023, तो इसे विश्व बौद्धिक संपदा संगठन के द्वारा लॉन्च किया गया था। इसमें भारत का स्थान बयालीसवां है। अगर हम टॉप थ्री देशों की बात करें तो अमेरिका पहले स्थान पर, दूसरे पर यूनाइटेड किंगडम और तीसरे स्थान पर फ्रांस रहा है। तो ये इंडेक्स भी आप नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूयॉर्क के पहले अश्वेत मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? रॉबन विल्सन बने हैं। रॉबन विल्सन को न्यूयॉर्क राज्य की सीनेट के द्वारा न्यूयॉर्क के पहले अश्वेत मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया है। विल्सन 2017 से कोर्ट ऑफ अपील्स के एसोसिएट जज हैं। न्यूयॉर्क की बात करें तो यह अमेरिका का सबसे बड़ा और प्रमुख शहर है और यह न्यूयॉर्क राज्य में स्थित है। न्यूयॉर्क की बात करें तो यह अमेरिका के उत्तर पूर्वी भाग में स्थित है। न्यूयॉर्क शहर जो है 1790 से अमेरिका का सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर बना हुआ है। यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं अमेरिका से रिलेटेड, तो ध्यान से सुनिएगा। अमेरिका वित्त वर्ष 2022-23 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बन गया है। हिंदू फोबिया के खिलाफ प्रस्ताव पास करने वाला जॉर्जिया अमेरिका का पहला राज्य बना है। अमेरिका ने मैकमोहन रेखा को अंतर्राष्ट्रीय सीमा के रूप में अभी हाल ही में मान्यता दी है। ये जो मैकमोहन रेखा है ये भारत और चाइना के बीच में है। अमेरिका ने इसरो को अभी हाल ही में निसार उपग्रह सौंपा है। भारतीय अमेरिकी महिला न्यायाधीश तेजल मेहता को अमेरिका की एक जिला अदालत का पहला न्यायाधीश नॉमिनेट किया गया है। जातिगत भेदभाव पर प्रतिबंध लगाने वाला अमेरिका का पहला शहर कौन बना है? सीएटल। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है अमेरिका से रिलेटेड, नोट कर लीजिएगा। नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने उड़ान योजना के कौन से संस्करण की शुरुआत की है? तो अभी हाल ही में उड़ान योजना के पांचवें संस्करण की शुरुआत की गई है और ये शुरुआत किसने की है? नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने। और नागरिक उड्डयन मंत्रालय के द्वारा ही ये उड़ान योजना चलाई जा रही है। उड़ान योजना को उड़े देश का आम नागरिक भी बोला जाता है। दोस्तों, ये जो पांचवा चरण शुरू हुआ है, इसमें पहले चरण में जो 600 किलोमीटर की सीमा थी उसको समाप्त कर दिया गया है, यानी कि जो मूल स्थान है और जहां पर एरोप्लेन को जाना है तो उसमें 600 किलोमीटर की दूरी की एक सीमा रखी गई थी, तो अब इस सीमा को भी समाप्त कर दिया गया है। दोस्तों ये जो उड़ान योजना है इसको 2016 में नागरिक उड्डयन मंत्रालय के तहत क्षेत्रीय कनेक्टिविटी योजना के रूप में लॉन्च किया गया था, यानी कि जो छोटे-छोटे शहर हैं वो भी हवाई मार्ग से जुड़ें। तो इस योजना का प्रमुख उद्देश्य है कि आम नागरिक भी अब हवाई जहाज की यात्रा कर सके। यहाँ पर बात आई थी उड़ान योजना की, तो भारत सरकार की कुछ प्रमुख योजनाएं डिस्कस करते हैं जो कि आपके एग्जाम में बार-बार पूछी जाती हैं। जैसे मेक इन इंडिया जो योजना थी ये 2014 में लॉन्च की गई थी। सांसद आदर्श ग्राम योजना 2014 में, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना 2015 में लॉन्च की गई थी। इसमें स्टार किया गया है क्योंकि ये योजना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में अक्सर पूछी जा रही है, तो इसको आप नोट जरूर करिएगा। उजाला योजना 1 मई 2015 को, अटल पेंशन योजना 2015 को, डिजिटल इंडिया 2015 को, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना 2016 को और प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 2016 को लॉन्च की गई थी। तो नोट कर लें आप इन सभी योजनाओं को। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो एसएससी का एग्जाम हो या फिर बैंकिंग का या फिर किसी स्टेट का एग्जाम हो, तो उसके लिए मॉक टेस्ट ऐप पर उपलब्ध है। मॉक टेस्ट आप ज्वाइन कर सकते हैं, हिंदी अंग्रेजी दोनों माध्यम में है। अगर आपको इसमें डिस्काउंट चाहिए तो मेरा कूपन कोड यूज करिएगा पी एस हंड्रेड, तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। Daily current affairs का जो PDF है वो आपको दो जगह मिलेगा, ऐप पर मिलेगा और दूसरा मिलेगा Telegram Channel पर। Telegram Channel का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, ऐप का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो आप वहां से हमें ज्वाइन कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, असम और किस राज्य के बीच एक अंतरराज्यीय सीमा विवाद पर समझौता किया गया है? यानी इंटर स्टेट बॉर्डर डिस्प्यूट था असम और अरुणाचल प्रदेश के बीच में। तो अभी इसको लेकर के एक समझौता हुआ है दोनों राज्यों में, और इस समझौते के बाद 123 गांवों से जुड़ा हुआ जो विवाद था वो खत्म हो जाएगा। तो असम के मुख्यमंत्री हेमंता बिस्वा शर्मा और अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने नई दिल्ली में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की उपस्थिति में इस समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। असम की राजधानी दिसपुर है, राज्यपाल हैं गुलाब चंद्र कटारिया, मुख्यमंत्री हैं हेमंता बिस्वा शर्मा। बात करते हैं अरुणाचल प्रदेश की, तो ईटानगर इसकी कैपिटल है और यहाँ के वर्तमान में राज्यपाल हैं लेफ्टिनेंट जनरल कैवल्य त्रिविक्रम परनाइक, मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू। दोनों राज्यों की आप लोकेशन देख सकते हैं, ये असम है, ये है अरुणाचल प्रदेश। अगर आपसे पूछा जाए पूर्वोत्तर के सात राज्य कौन-कौन हैं जिन्हें सात बहनों के नाम से जाना जाता है, तो उसमें पहला नाम है मेघालय, दूसरा है असम, तीसरा है अरुणाचल प्रदेश, चौथा नाम है नागालैंड का, पांचवा नाम है मणिपुर का और छठा नाम है मिजोरम का और सातवां नाम है त्रिपुरा का। दोस्तों इसमें सिक्किम का नाम नहीं आता है, तो ये पॉइंट आप याद रखिएगा, ठीक है। तो ये है पूर्वोत्तर के वो सात राज्य जिन्हें सात बहनों के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चुनाव आयोग यानी इलेक्शन कमीशन ने किस राज्य में वोट फ्रॉम होम विकल्प को पेश किया है? तो ये कर्नाटक राज्य में पेश किया है। दोस्तों कर्नाटक में इलेक्शन हो रहे हैं तो वहां पर अभी हाल ही में इलेक्शन कमीशन ने वोट फ्रॉम होम विकल्प को पेश किया है। तो चुनाव आयोग ने पहली बार कर्नाटक राज्य में ये सुविधा शुरू की है और इस सुविधा के तहत 80 साल से अधिक आयु के जो वरिष्ठ नागरिक हैं या फिर दिव्यांग लोग हैं उनके लिए यह सुविधा होगी कि वो व्यक्ति अपने घर से वोटिंग कर सकते हैं। कर्नाटक की बात आई है तो कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई हैं, राज्यपाल हैं थावरचंद गहलोत, राजधानी है बेंगलुरु। भारत में सबसे बड़ा अंतरराष्ट्रीय स्कूल कहां स्थापित किया जाएगा? तो ये पुणे में स्थापित किया जाएगा। तो यह स्कूल 50 एकड़ में फैला होगा और छात्रों को विश्व स्तरीय शिक्षा प्रदान करेगा। दोस्तों यह जो स्कूल है सिंगापुर में स्थित एक शिक्षा कंपनी के सहयोग से बनाया जाएगा और इंटरनेशनल मानकों का पालन करेगा, यानी जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड हैं उनका पालन करेगा ये स्कूल। यह इंटरनेशनल स्तर के स्नातक और कैम्ब्रिज इंटरनेशनल सहित कई कार्यक्रमों की पेशकश करेगा, यानी कि ये कोर्स भी या ये जो कार्यक्रम है ये यहाँ पर चालू किए जाएंगे। बात आई है पुणे की, तो पुणे कहाँ है? महाराष्ट्र में। तो महाराष्ट्र के राज्यपाल याद रखिएगा रमेश बैस हैं और सीएम है एकनाथ शिंदे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फीफा अंडर 20 विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इसकी मेजबानी अर्जेंटीना करेगा। दोस्तों अर्जेंटीना फीफा अंडर 20 विश्व कप की मेजबानी करने वाला है। इससे पहले ये जो मेजबानी थी ये इंडोनेशिया के पास थी। तो फीफा ने अभी हाल ही में बयान जारी किया है और उसमें ये कहा है कि इंडोनेशिया इस विश्व कप को कराने के लिए तैयार नहीं हो पाया था, इसलिए अब ये जो मेजबानी है ये अर्जेंटीना को दी जा रही है। फीफा की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है फेडरेशन इंटरनेशनल फुटबॉल एसोसिएशन। इसकी स्थापना 1904 में हुई थी। इसका मुख्यालय ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं जियानी इन्फेंटिनो। अगर हम 2022 के फीफा वर्ल्ड कप की बात करें तो इसको अर्जेंटीना ने जीता था फ्रांस को हराकर। यहां पर अर्जेंटीना की लोकेशन आप देख सकते हैं, ये है अर्जेंटीना, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का एक देश है और इसकी कैपिटल याद रखिएगा, इसकी कैपिटल है ब्यूनस आयर्स और इसके पड़ोसी देश हैं चिली और बोलिविया, पराग्वे, उरुग्वे, ये इसके पड़ोसी देश हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है, संतोक बा मानवतावादी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो ये पुरस्कार प्रदान किया गया है सोनम वांगचुक को। किसे दोस्तों? सोनम वांगचुक को। तो प्रसिद्ध इंजीनियर, नव प्रवर्तक शिक्षाविद, सतत विकास सुधारवादी, लद्दाख के छात्रों के शैक्षिक और सांस्कृतिक आंदोलन के संस्थापक निदेशक सोनम वांगचुक को यह पुरस्कार प्रदान किया गया है। कौन सा पुरस्कार? संतोक बा मानवतावादी पुरस्कार। और इस पुरस्कार के अंतर्गत एक करोड़ रुपए की नगद राशि प्रदान की जाती है। यह जो पुरस्कार है सोनम वांगचुक से पहले रतन टाटा, कैलाश सत्यार्थी, ए एस किरण कुमार और सुधा मूर्ति को भी प्राप्त हो चुका है। ठीक है, तो मानवता के क्षेत्र में बेहतरीन काम करने के लिए यह पुरस्कार दिया जाता है। हाल ही में प्रदान किए गए कुछ प्रमुख पुरस्कार डिस्कस करते हैं। राज सुब्रमण्यम को अभी हाल ही में प्रवासी भारतीय सम्मान मिला है। मैलकम आदिशेषिया पुरस्कार 2023 उत्साह पटनायक को प्राप्त हुआ है। नंदिनी गुप्ता ने अभी हाल ही में फेमिना मिस इंडिया 2023 का खिताब जीता है। कुमार मंगलम बिरला को business leader of the decade पुरस्कार प्राप्त हुआ है। नीलेश सांबरे को मराठा उद्योग रत्न 2023 पुरस्कार प्राप्त हुआ है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट भी आप नोट कर लीजिएगा। अब हम कल के Current Affairs को रिवाइज करते हैं, फिर इसके बाद जनरल नॉलेज के पिटारे को डिस्कस करेंगे और लास्ट में पूछेंगे आपसे क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। कल का पहला क्वेश्चन था, विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को। राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन के अध्यक्ष कौन बने हैं? अरुण सिन्हा। पदोन्नति में दिव्यांग कर्मचारियों के लिए महाराष्ट्र सरकार ने कितने प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की है? चार प्रतिशत। किस राज्य ने 2030 तक सरकारी विभागों में 100 प्रतिशत इलेक्ट्रिक वाहन बनाने का लक्ष्य रखा है? उत्तर प्रदेश ने। विश्व के सबसे अमीर शहरों की लिस्ट में प्रथम स्थान किसका है? न्यूयॉर्क का। क्रॉस कोर्ट नामक आत्मकथा को किसने लॉन्च किया है? जयदीप मुखर्जी ने। पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट के इतिहास में सबसे अधिक कैच लेने वाले विकेट कीपर कौन बने हैं? एम एस धोनी। कौन सा राज्य लगातार चौथे वर्ष मनरेगा के अंतर्गत श्रम दिवस उत्पादन में अव्वल रहा है? राजस्थान। जर्मनी का सर्वोच्च सम्मान किसे प्राप्त हुआ है? एंजेला मर्केल को। अल्लू रमेश का निधन हो गया है, वह कौन थे? अभिनेता थे। दोस्तों आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में भारत के प्रसिद्ध किले यानी फोर्ट डिस्कस करेंगे। तो पहला किला है मेहरानगढ़ का किला जो कि जोधपुर राजस्थान में है। तो आप इसकी लोकेशन जरूर याद रखिएगा कि कौन सा किला कहां पर स्थित है। कुंभलगढ़ का किला भी राजस्थान में है। गोलकोंडा का किला हैदराबाद आंध्र प्रदेश में है। और दोस्तों आमेर का किला जो है वो जयपुर राजस्थान में है। ग्वालियर का किला मध्य प्रदेश में है। कांगड़ा का किला हिमाचल प्रदेश में है। आगरा का किला उत्तर प्रदेश में है। रोहतासगढ़ का किला बिहार में है। यहां पर दोस्तों गोलकुंडा के बारे में आप याद रखिएगा कि ये जो हैदराबाद है, अब ये तेलंगाना में चला गया है, ठीक है। तो इसको हम या तो आंध्र प्रदेश हो सकता है या फिर यहां पर तेलंगाना भी ऑप्शन में हो सकता है, तो दोनों ऑप्शन आप याद रखिएगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट कर लीजिएगा। अब आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। हाल ही में P S L V C fifty five mission को सफलतापूर्वक किसने लॉन्च किया है? जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। लेक्चर पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें और शेयर करें सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, वंदे मातरम।